गुड मॉर्निंग क्लास अब हम नेक्स्ट टॉपिक करने वाले हैं पैरेलल सर्किट ये पैरेलल RLC circuit है। When impedances are joined in parallel, there are three methods to solve such circuit. First is vector or phasor method. Second is vector algebra. Third one is admittance method. हमने इसे प्रीवियस क्लास में सीरीज RLC circuit देखा है। अब हम पैरेलल RLC circuit देखने वाले हैं। इनको सॉल्व करने के लिए तीन मेथड्स यूज होते हैं। पहला है Vector और phasor method, दूसरा है Vector अलजेब्रा और तीसरा होता है एडमिटेंस मेथड। चलिए एक न्यूमेरिकल सॉल्व करते हुए हम पहला मेथड जो होता है Vector और phasor method उसको समझते हैं। देखिए इसमें क्वेश्चन क्या है, calculate the current in each path comma resultant current comma phase angle and power factor. देखिए इसमें calculate the current in each path, इसमें हम क्लियरली डायग्राम में देख सकते हैं कि इसमें तीन पाथ गिवन है। पाथ मीन्स जहाँ अलग अलग करंट की वैल्यू हो। अगर यहाँ से सोर्स से करंट निकलता है तो यहाँ पर तीन पाथ रस्ते, तीन रस्ते गिवन है, तीन पाथ्स गिवन है, तो उसमें डिफरेंट वैल्यूज जाएँगी, इसलिए इसको हम पैरेलल बोलते हैं। तो हमको क्या करना है, हमारा फर्स्ट पार्ट ऑफ क्वेश्चन क्या है, calculate current in each path. दूसरा क्या है हमारा रिजल्टेंट करंट, मतलब इन तीनों के कॉम्बिनेशन इफेक्ट से जो करंट फ्लो होगा सर्किट में उसको हम रिजल्टेंट करंट बोलेंगे। तीसरा क्या है हमारा फेज एंगल और चौथा क्या है हमारा पावर फैक्टर। चलिए हम इसको सॉल्व करते हैं बाय यूजिंग द फॉर्मूला और by using the method Vector और phasor method. चलिए हमको आर गिवन है 50 ओम क्वेश्चन में, डायग्राम में गिवन है। आप बोलेंगे क्वेश्चन में तो कहीं मेंशन नहीं है, तो ध्यान रखिएगा कि डायग्राम में गिवन है तो obviously it is given on your question. तो डायग्राम में गिवन है कि आर की वैल्यू कितनी गिवन है, 50 ओम, बकायदा आपने 50 ओम लिख दिया है। इसके बाद एक्सएल की वैल्यू आपको निकालनी है, क्योंकि देखिए इसमें डायग्राम में आप नोट करिएगा पैरेलल सर्किट में बहुत बार क्वेश्चन में मेंशन नहीं रहते हैं एलिमेंट्स, लेकिन आपके डायग्राम में मेंशन रहते हैं। जैसे इसमें देखिए डायग्राम में आपको क्या गिवन है, 100 वोल्ट कॉमा 50 हर्ट्ज, आपको 50 ओम गिवन है, 0.15 हेनरी गिवन है, 100 माइक्रोफेराड गिवन है। हेनरी और माइक्रोफेराड इसकी जगह में अगर ओम होगा तो आपको एक्सएल और एक्ससी की वैल्यू निकालने की जरूरत नहीं है, लेकिन अगर आपको हेनरी और माइक्रोफेराड गिवन है तो आप इसको क्या करेंगे, आपको निकालना पड़ेगा किसकी वैल्यू, इंडक्टिव रिएक्टेंस की वैल्यू, जो कि क्या होती है ओमेगा एल। ओमेगा क्या होता है two pi F L, L कितना गिवन है 0.15, तो हम 0.15 पुट करेंगे। आपको फ्रीक्वेंसी 50 हर्ट्ज गिवन है तो आपके पास किसकी वैल्यू आ जाएगी, आपके पास एक्सएल की वैल्यू आ जाएगी। एक्ससी क्या होता है वन अपॉन ओमेगा सी, माने one upon two pi F into ten to, ये क्या है 100 माइक्रोफेराड, तो ये आपका आएगा one upon two pi F into hundred into ten to power minus six माइनस सिक्स क्यों? क्योंकि माइक्रोफेरेड गिवन है तो आपको किसकी वैल्यू मिल जाएगी? एक्सी की वैल्यू मिल जाएगी। कितनी मिल रही है? थर्टी वन पॉइंट एट। ये कितना मिल रहा है? Forty one point seven ohm. हम क्यों निकालते हैं एक्सएल और एक्ससी की वैल्यू? वंस अगेन मैं रिपीट कर रही हूँ, हमारे जो यूनिट्स गिवन रहते हैं वो हेनरी और फेराड में गिवन रहता है, लेकिन अगर हमको किसी भी चीज को रेजिस्टेंस से प्लस या माइनस करना है तो आपको सेम यूनिट के क्वांटिटीज को प्लस या माइनस करना पड़ेगा। आप आलू से टमाटर तो माइनस नहीं कर सकते, पानी से दूध को माइनस नहीं कर सकते, आपको दोनों की वैल्यू क्या होती है सेम रखनी पड़ेगी। तो रेजिस्टेंस का यूनिट होता है ओम, तो अगर आपको उसके साथ कोई भी चीज प्लस या माइनस करनी है तो वो उसका यूनिट भी होना चाहिए ओम। इसीलिए हम लोग एक्सएल और एक्ससी की वैल्यू निकालते हैं। एक्सएल का फॉर्मूला होता है ओमेगा एल और एक्ससी की एक्ससी का फॉर्मूला होता है वन अपॉन ओमेगा सी। चलिए देखिए अब हमको क्या निकालना है। हमको गिवन है हंड्रेड वोल्ट गिवन है और हमको आर की वैल्यू मिल गई, एक्सएल की वैल्यू मिल गई, एक्ससी की वैल्यू मिल गई। तो हम क्या निकाल सकते हैं? आपको पता है कि पैरेलल में वोल्टेज सेम होता है। पैरेलल में वोल्टेज, जो ये वोल्टेज इधर है वो इधर होगा, इधर होगा, इधर होगा, ये पैरेलल में वोल्टेज सेम होता है। पैरेलल में कौन सी चीज डिफरेंट होती है? करंट की वैल्यू डिफरेंट होती है। मतलब आपको समझ में आ गया, आपको तीन करंट की वैल्यू मिलेगी। कैसे तीन करंट की वैल्यू? एक करंट जो आर से पास हो रही है, दूसरी करंट जो एल से पास हो रही है, तीसरी करंट जो सी से पास हो रही है। तो कैसे निकाल सकते हैं? वही हमारा फेवरेट फॉर्मूला जो हमारा ओम्स लॉ है। ओम्स लॉ क्या बोलता है? V equal to I R. लेकिन इसके केस में आपको क्या गिवन है? आपको इसके केस में गिवन क्या है? हंड्रेड, मतलब वोल्टेज गिवन है और आपको रेजिस्टेंस की वैल्यू गिवन है। तो आपको क्या निकल जाएगा? I R, मतलब वो करंट जो हमसे पूछा गया था, calculate current in each path. तो I R क्या हो गया? हंड्रेड अपॉन फिफ्टी, तो आपका आ गया टू एम्पियर। उसी तरीके से I L, I L मतलब जो इस पार्ट जो इंडक्टेंस से पास हो रहा है, ये क्या आ गया? Hundred upon XL, hundred upon XL, two point one two आ रही है। उसी तरह आपका आई सी, आई सी कौन सा करंट है? जो करंट आपके कैपेसिटर से पास हो रहा है, तो ये कितना आ जाएगा? Hundred upon thirty one point eight, तो आपकी वैल्यू आ जाएगी इसकी three point one one, three point one four four. आपको समझ में आ गया कि किस तरह से आपकी वैल्यूज निकल रही हैं, कौन सी वैल्यूज निकल रही है? Current in each path, in your resistance, in your inductance and in your capacitance. कैसे निकली? V equal to I R करके, I R करके आपको किसकी वैल्यू निकलेगी? I R जो क्या होता है रेजिस्टेंस के अक्रॉस है, V equal to I XL करके कौन सी वैल्यू निकलेगी? आपकी I L की वैल्यू निकलेगी। उसी तरह V equal to I C into X C, तो आपकी किसकी वैल्यू निकलेगी? आई सी की वैल्यू निकलेगी। वेरी गुड। नाउ अब क्या हो रहा है, हम इसको, मैंने क्या बताया था, ये कौन सा मेथड है? Vector और phasor method. अभी तक क्या आपने क्या निकाल लिया है? अभी तक क्या आपने निकाल लिया है क्या? Current in each path, current in each path. अब आपको क्या निकालना है? रिजल्टेंट करंट। क्या निकालना है? रिजल्टेंट करंट। जिस वो हम कैसे निकालते हैं? With the help of phasor diagram. तभी इसको हम लोग क्या बोलते हैं, इस मेथड को हम बोलते हैं Vector और phasor method. क्या करेंगे हम, देखिए इसको फेजर डायग्राम को समझिए, मैं समझा देती हूँ कि ये क्या है आपका I R.
आपको अच्छी तरह से पता है कि जो करंट होता है आर रेजिस्टेंस के केस में वो वोल्टेज के क्या रहता है, इन फेज रहता है। क्या रहता है, इन फेज। और जो इंडक्टेंस करंट रहता है, आपको सबसे पहले बेस मानना है वोल्टेज को। आपने एक्स एक्सिस में फेज मान लिया किसको, वोल्टेज को। उसके बाद आप कंपेयर करोगे कि सारे करंट्स का जो है रिलेशनशिप कैसा रहता है वोल्टेज के साथ। तो वोल्टेज के साथ जो करंट रेजिस्टेंस वाला रहता है उसका रिलेशनशिप क्या रहता है, इन फेज। इन फेज मतलब दोनों के बीच का जो फेजर डिफरेंस है वो कितना होगा, जीरो। कितना होगा, जीरो। इसीलिए जो ये अपना है I R वो एक्स एक्सिस में बना है, ठीक। लेकिन इंडक्टेंस के केस में आपने पढ़ा था कि इंडक्टेंस के केस में क्या होता है, करंट लैगिंग होता है। क्या होता है, लैगिंग। इसलिए ये क्या बना है, नीचे बना है। I L क्या बना है, नीचे। किससे लैगिंग होता है, वोल्टेज से लैगिंग होता है। तभी इसको हम लोग क्या बोलते हैं, लैगिंग पावर फैक्टर। हमेशा इंडक्टिव लोड को लैगिंग पावर फैक्टर बोलने का रीजन ये है कि वोल्टेज से करंट लैग करता है कितना, 90 डिग्री। कितना, 90 डिग्री। और उसका जस्ट वाइस वर्सा केस होता है, कौन से उसमें, आपके कैपेसिटेंस के केस में आई, आई सी जो होगा वो आपके वोल्टेज से क्या होगा, 90 डिग्री लीडिंग रहेगा। तभी जो आपका पावर फैक्टर रहता है कौन से केस में, कैपेसिटेंस के केस में, वो लीडिंग रहता है। आपका पावर फैक्टर लैगिंग या लीडिंग अगर रह रहा है वो किसके कारण होता है कि आपके वोल्टेज से 90 डिग्री वो ऊपर है या 90 डिग्री नीचे। तो वोल्टेज से 90 डिग्री किस केस में नीचे आता है, I L मतलब इंडक्टेंस के केस में, और वोल्टेज से 90 डिग्री ऊपर आई सी मतलब कैपेसिटेंस के केस में आता है। इस फेजर डायग्राम को अगर रिजॉल्व करेंगे तो I equal to root over I square plus I C minus I L का स्क्वायर मिलेगा। क्यों, ये I L आपका ऊपर जाएगा तो आई सी से सब्ट्रैक्ट होगा, I R आपका बेस है, जब इसका हाइपोटेनस हम लेंगे तो कितना निकलेगा आपका क्या बोलते हैं रिजल्टेंट, टोटल करंट I जो होगा वो यहाँ इस तरह से आएगा और आप देखेंगे जो ये है ये हो जाएगा आई सी माइनस I L, नीचे का बे, बेस ऑलरेडी आपका I R है, तो ये आपका I equal to root over I R square plus I, I C minus I L का स्क्वायर आएगा। जब हम इसमें already I R, I L और आई सी और I L का वैल्यू हम निकाल चुके हैं, इसमें पुट कर देंगे तो हमको टोटल करंट की वैल्यू कितनी मिलेगी, 2.24 एम्पियर। किसकी हेल्प से हमने इसको निकाला है, by the help of phasor diagram. अब नेक्स्ट हमको क्या पूछा गया था, हमको नेक्स्ट पूछा गया है फेज एंगल। फेज एंगल हम कैसे निकाल सकते हैं, हम फेज एंगल निकाल सकते हैं tan inverse I C minus I L by R. कैसे निकाला है हमने, परपेंडिकुलर अपॉन बेस। हमको पता है कि आपका टेन फाई क्या होता है, परपेंडिकुलर अपॉन बेस होता है। परपेंडिकुलर आपका क्या होगा, आई सी माइनस I L. इसमें देखिए ये आपका परपेंडिकुलर है, आईसी ऊपर है आईएल नीचे है, इसलिए आपका होगा IC minus I L perpendicular base आपका I R था, बस हम पुट करेंगे तो हमको किसकी वैल्यू मिल जाएगी? हमको फेज एंगल की वैल्यू मिल जाएगी। किसकी वैल्यू मिल जाएगी? फेज एंगल की। और we very well know कि पावर फैक्टर क्या होता है? कॉस फाई फाई की वैल्यू आपको मिल चुकी है, आप उसमें कॉस का निकालेंगे कॉस 27.02 तो आपको पावर फैक्टर की वैल्यू कितनी मिल जाएगी? आपको पावर फैक्टर की वैल्यू मिल जाएगी 0.891। चलिए thank you, repeat करिएगा।